प्रतिवर्ष 21 जून अंदराश्ट्री योग दिवस की रूप में मनाया जाता है जिसका प्रारंब 21 जून 2015 से हुआ है इस दिन को चैनित करने का उद्देश सूरी का जल्दी उदय होना एवं देर से अस्त होना है जिसे की सूरी के तेज से हम ज्यादा से ज्यादा समय लाभानवित हो सकें योग भारत में ताचीन काल से ही प्रसिलित है योग के विभिन रूपों से हमारे शारीरिक एवं मानसिक स्वास्ति को लाभ मिलता है कोरोना महामारी में जब मनुष्य को कोरोना से लड़ने के लिए अपनी रोग प्रतिरक्षा तंत्र को मज़बूत बनाना है उसके लिए योगाप्यास अती महत्वपोर्ण है अंतरास्ट्री योग दिवस और कोरोना के बीच इसी तारितम के प्रस्तूत करती मेरी कविता विश्व योग दिवस और कोरोना उप्चार योगाप्यास नहीं है भारत में नवीन यह तो है लगभग पांच हजार वर्ष प्राचीन शरीर और आत्मा के सामन जसी का अध्भूत है विज्ञान आ प्रत्यक्ष रूप से कर सकता जटिल रोगों का निदान मन और मस्तिश्क के संतुलन का यह है कारक इसलिए शारेरिक और मानसिक समस्याओं का है निवारक किया गया 21 जून का दिन चैनित क्योंकि ग्रिश्म कालीन सक्रांती का सबसी दिर्ग दिन है वर्नित बनाये प्राणायाम एवं योग को जीवन का अभिन अंग फिर किसी भी विमारी का नहीं होगा संग 21 जून के देवस रवी होता उदय प्रथम बासकर का तेज इस दिन होता सर्वत्र उत्तम कोरोना विस्वोट विश्व में निरंतर है जारी अब आई योग से कोरोना को हराने की बारी कोरोना कोहराम के बीच कारम करना है योग ताकि संपून विश्व बन सके पुना आरोगे वर्तमार समय में कोरोना का कहर है बरसा योग के अभ्यास से प्रति रक्षा तंथ मजबूत होता है सहसा पुरादन पर्धती पर तनिक भी न करे संशय विश्व योग दिवस पर करे करती दिन योग का द्रड निशय धन्यवाद जैहिन सेपून झाल